आपातकालीन चिकित्सा सुविधाओं का शेगांव में वरदान बने प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल में एक बार फिर बच्चे की जान बचा ली गई। चौदह साल उम्र के बच्चे के गले में दस रुपए का सिक्का गले में फंस गया था, जिसे फौरन शेगांव शहर के प्रसिद्ध बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सचिन प्रकाश राव सांगले अस्पताल आती उस पर इलाज शुरू किया, जहां डॉक्टर ने खोजी गई एक विधि का उपयोग किया। डॉक्टर द्वारा बताया गया कि फोलिस कैथेटर की मदद से आहर नली में फंसे सिक्के को बिना किसी नुकसान के बाहर निकालकर बच्चे की जान बचाई गई। सिक्के को निकालने के लिए सिर्फ चालीस सेकंड में सफलता मिली। मरीज का नाम मंगेश विलास इंदौरे, उम्र चौदह साल, वरखेड़, तहसील शेगांव, जिला बुल्ढाना बताया गया। मरीज गरीब घराने में एक किसान का लड़का है। खेतिहर मजदूर के बेटे मंगेश ने लापरवाही से दस रुपए का सिक्का मुंह में डाल दिया। अचानक वह उसके गले के नीचे चला गया। कुछ देर में ही उसके गले में दर्द होने लगा और सांस लेने में भी तकलीफ बढ़ने लगी। मरीज ने अपने पिता को इसके बारे में बताया। ज्ञात हो कि मरीज के पिता को प्रकाश चिल्ड्रन अस्पताल में बिना ऑपरेशन सिक्का निकालने का इलाज के बारे में पता चला। वैसे ही शेगांव के प्रसिद्ध बाल रोग तज्ञ डॉक्टर सांगले अस्पताल लाया गया। डॉक्टर ने मरीज के गले का एक्सरे निकालकर गले में फंसा सिक्के की जगह देख ली। तुरंत ही ट्यूब द्वारा बच्चे के गले से सिक्का निकाला। डॉक्टर प्रकाश सांगले ने उससे पहले भी कई मरीजों के अन्न नलिका के नली में फंसा सिक्का निकाला था। उनके इस नए तरीके की वजह से अब तक कई बच्चों की जान बचाई जा चुकी है और हर क्षेत्र से उनकी तारीफ हो रही है। उनका सिक्का वापस लेने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और हर तरफ कौतूहल का विषय बना हुआ है।